हेलो माई दियर स्टुडेंट्स, वेलकम टू विद्धा इंग्लिश क्लासेश तो आज की हमारी इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आएं एक और लेसन, लेसन नबर 9 जिसमें हम सीखेंगे स्पोकन इंग्लिश के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपोर्टर संटेंस जो हम रुटीन लाइफ में यूस करते ही रहते हैं तो आपने क्या करना है आपने इस वीडियो को आगे और शेयर करना है और जिन्होंने सबस्क्राइब नहीं किया जो पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं वो चैनल को सबस्क्राइब करें और आगे शेयर करें और हाँ वीडियो को लाइक करना, मत बूलना और हाँ कमेंट करके अपने जो ideas हैं जो अपनी doubts हैं वो clear करने के लिए जुरूर comment box में comment करते रहना हमारा आज का जो बहुत ही important और पहला sentence है वो क्या है यह मेरी नहीं तुमारी गलती है यह मेरी नहीं तुमारी गलती है This is your mistake, not mine This is your mistake, not mine इसे हम ऐसे भी बोल सकते है This is not my mistake, what yours हम इसे ऐसे बोल सकते है उसके बार है मुझे ऐसा नहीं लगता मुझे ऐसा नहीं लगता कि वो आ जाएगा मुझे ऐसा नहीं लगता हम इसे बोलेंगे I don't think so I don't think so Next है नहीं मतलब नहीं जब हम बहुत ही जादा strongly किसे चीज़ को oppose कर रहे होते हैं ता बोलते हैं नहीं मतलब नहीं No means no No means no मेरे लिए बाहर इंतियार करो मेरे लिए बाहर इंतियार करो अभी lockdown का time है कोई किसी से हाथ नहीं मिलाता Social distancing है तो आज के लिए आज के time के लिए sentence बहुत ही ज़्यादा useful है मेरे लिए बाहर इंतियार करो Wait for me outside Wait for me outside Brhoosa रखो Brhoosa रखो Parmaatma में Brhoosa रखो सब ठीक होगा Brhoosa रखो Have faith जैसे हैं बोलते हैं बिश्वाश रखो Have faith कुछ खास नहीं क्या चल रहा है आज कर कुछ खास नहीं Nothing special कुछ खास नहीं Nothing special बस रहने दो जाने दो बस रहने दो जाने दो Let it be बस रहने दो यार मुझे तुमसे यहीं अमीद थी बस रहने दो यार जैसें बोलते हैं न तो Let it be उसके बाद है साबधान रहो साबधान रहो Be careful जैसे बोलते हैं न साबधान नहटी दरगटना गटी वैसे ही बोलें कि be careful उसके बाद है समय कितना हुआ यह बहुत ही common sentence है हम पूछते रहते हैं पजाबी में हिंदी में हाँ जी की time हो गया समय क्या हुआ what's the time what's the time दोखो हम यहाँ पर what is the time पूछ सकते हैं what is the time पर जब हम बोलते हैं तो अगर बोलते वक्त हम थोड़ा सा speed में बोलना चाते है speed fluent बोलना चाते है fluent मीन थोड़ा सा अच्छा जैसे native speaker बोलते हैं जिनकी mother tongue English है उनकी तरह बोलना है तो हमें इसे बोलना परेगा what's what's the time time क्या हुआ है और आज दिन कौन सा है आए दिन कौन सा है what's the day today what's the day today यह पूछ सकते हैं यहापर day की जग है पर month लगा दे कौन सा मीना है what's the month now कौन सा साल है what's the year ठीक है बस एक एक word को हम replace करके निया sentence बना सकते थे बना सकते हैं यह था हमारा आज का एक बहुत ही छोटा सिर्फ 4-5 मिनिट का एक lecture ऐसे ही मैं आपके लिए और lecture लेकर आऊंगा next class में so आप notified रहना है अपडेट रहना है और जिन्होंने subscribe नहीं किया चैनल वो जिरूर subscribe करें और सारी की सारी जो वीडियोज है सारी की सारी वीडियोज है वो आपको मिलती रहे thank you so much for watching subscribing liking and sharing